मेरी को अगर कोई मुसीबत से बचा सकता है तो वो तुम हो।
हाँ पूजा।
दोस्तों, shraddha kapoor और राजकुमार राव की फिल्म stree 2 को सिनेमा घरों में 20 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और इस फिल्म ने 20 दिनों में दुनिया भर में ब्लॉकबस्टर कलेक्शन कर लिए हैं। दोस्तों, जहां एक तरफ बॉलीवुड के बड़े-बड़े सुपरस्टार्स की फिल्मों को बॉक्स ऑफिस पर 30 से 40 करोड़ की ओपनिंग बड़ी मुश्किल से मिलती है, वहीं दूसरे तरफ Thalapathy Vijay सर की film The Greatest Of All Time जिसे रिलीज होने में अभी भी 2 दिन का समय बाकी है, लेकिन इस फिल्म ने एडवांस बुकिंग से ही रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर ली है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सुपरस्टार Akshay Kumar की फिल्म Khel Khel Mein और shraddha kapoor की stree 2 के 20 दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में और साउथ के स्टार Nani की फिल्म Saripodhaa Sanivaaram के 6 दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में और Thalapathy Vijay सर की film The Greatest Of All Time के worldwide advance booking collection के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर बात करेंगे इस हफ्ते रिलीज हुई pan India film Saripodhaa Sanivaaram के बारे में। यह फिल्म 29 अगस्त 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी। इस फिल्म को थिएटर में रिलीज हुए 5 दिन हो चुके हैं। इस फिल्म ने पांचवें दिन 3 करोड़ 25 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। इस फिल्म का बजट लगभग 90 करोड़ रुपए है। वहीं इस फिल्म ने डे वन पर 9 करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था और दूसरे दिन फिल्म ने 5 करोड़ 85 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है। अगर बात करें इस फिल्म की अब तक के box office collection की तो फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 36 करोड़ 88 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 39 करोड़ 25 लाख रुपए हो गया है। फिल्म ने अब तक 20 करोड़ रुपए का ओवरसीज में कलेक्शन किया है। वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में फिल्म ने 5 दिन में 43 करोड़ 15 लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। दोस्तों, Thalapathy Vijay की आने वाली film The Greatest Of All Time release से सिर्फ 3 दिन दूर है और इसने पहले ही बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया है। फैंस की उत्सुकता चरम पर है और फिल्म के पहले दिन की एडवांस बुकिंग से नए रिकॉर्ड बनने की उम्मीद है। फिल्म की एडवांस बुकिंग ने तमिलनाडु और कर्नाटक में जबरदस्त प्रतिक्रिया दी है, जहां अब तक 9 करोड़ 80 लाख रुपए की टिकटें बिक चुकी है। यह आंकड़ा फिल्म को 2024 में तमिल सिनेमा के सबसे बड़े पहले दिन की प्रीसेल्स रिकॉर्ड बनाने के करीब ले आया है। बेंगलुरु और चेन्नई जैसे शहरों में भी फिल्म की जबरदस्त बुकिंग हो रही है और केवल इन शहरों में ही 4 करोड़ 50 लाख रुपए से अधिक की टिकटें बिक चुकी है। 3 दिन बचे होने के बावजूद दी गोट के पहले दिन की प्रीसेल्स 20 करोड़ रुपए के आंकड़े को छूने की उम्मीद है। फिल्म की रिलीज 5 सितंबर को है, जिसे वेंकट प्रभु द्वारा निर्देशित किया गया है और एजीएस एंटरटेनमेंट द्वारा प्रोड्यूस किया गया है। हाल ही में प्रोडक्शन हाउस की सीईओ अर्चना कल्पति ने पुष्टि की कि Thalapathy Vijay को इस फिल्म के लिए 200 करोड़ रुपए की भारी भरकम फीस मिली है और फिल्म का बजट लगभग 400 करोड़ रुपए है। दोस्तों, shraddha kapoor और राजकुमार राव की film stree 2 box office पर 2 हफ्ते से ताबड़तोड़ कमाई करती आ रही है। अमर कौशिक की निर्देशित यह फिल्म अपने चौथे हफ्ते में प्रवेश कर चुकी है और घरेलू स्तर पर 509 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी है। फिल्म का कलेक्शन रणबीर कपूर की एनिमल शाहरुख खान की जवान की तुलना में अभी पीछे है। नई फिल्मों की रिलीज के बावजूद stree 2 दर्शकों की पहली पसंद बनी हुई है।
यह फिल्म 15 अगस्त 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी और अब इस फिल्म को थिएटर में रिलीज हुए 19 दिन हो चुके हैं। इस फिल्म ने 19वें दिन 7 करोड़ 5 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। लगभग 50 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म जबरदस्त कमाई करते हुए साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म बन गई है। इस फिल्म ने अपने डे वन पर इक्यावन करोड़ 80 लाख रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था और दूसरे दिन फिल्म ने 31 करोड़ 40 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है और तीसरे दिन फिल्म ने 43 करोड़ 85 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है। अगर बात करें इस फिल्म की अब तक के box office collection की तो फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 509 करोड़ 40 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 601 करोड़ 42 लाख रुपए हो गया है। यह फिल्म ओवरसीज में भी अच्छा कलेक्शन कर रही है। फिल्म ने अब तक 121 करोड़ 71 लाख रुपए का ओवरसीज में कलेक्शन किया है। Worldwide collection के मामले में फिल्म ने 19 दिन में 723 करोड़ 13 लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। दोस्तों, Akshay Kumar की फिल्म Khel Khel Mein 15 अगस्त 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी और अब इस फिल्म को थिएटर में रिलीज हुए 19 दिन हो चुके हैं। इस फिल्म ने 19वें दिन 50 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। फिल्म का बजट लगभग 100 करोड़ रुपए है। वहीं इस फिल्म ने अपने डे वन पर 5 करोड़ 5 लाख रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था और दूसरे दिन फिल्म ने 2 करोड़ 5 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है और तीसरे दिन फिल्म ने 3 करोड़ 10 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है। अगर बात करें इस फिल्म की अब तक के box office collection की तो फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 29 करोड़ 67 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 35 करोड़ 15 लाख रुपए हो गया है। फिल्म ने अब तक 10 करोड़ रुपए का ओवरसीज में कलेक्शन किया है। Worldwide collection के मामले में फिल्म ने 19 दिन में 45 करोड़ 15 लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। दोस्तों, विक्रम और मालविका मोहनन की तमिल फिल्म Thangalaan 15 अगस्त 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी और अब इस फिल्म को थिएटर में रिलीज हुए 19 दिन हो चुके हैं। इस फिल्म ने 19वें दिन 7 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। इस फिल्म का बजट लगभग 100 करोड़ रुपए है। वहीं इस फिल्म ने डे वन पर 13 करोड़ 30 लाख रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था और दूसरे दिन फिल्म ने 4 करोड़ 75 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है और तीसरे दिन फिल्म ने 5 करोड़ 65 लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है। अगर बात करें इस फिल्म की अब तक के box office collection की तो फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 45 करोड़ 64 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 52 करोड़ 73 लाख रुपए हो गया है। फिल्म ने अब तक 16 करोड़ 50 लाख रुपए का ओवरसीज में कलेक्शन किया है। Worldwide collection के मामले में फिल्म ने 19 दिन में 69 करोड़ 23 लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। तो दोस्तों, बात करते हैं अब हॉलीवुड की फिल्म एलियन रोम्युलस के box office collection की तो यह फिल्म 23 अगस्त 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी। इस फिल्म को थिएटर में रिलीज हुए 10 दिन हो चुके हैं।
इस फिल्म का बजट लगभग 660 करोड़ रुपए है। अगर बात करें इस फिल्म की अब तक के box office collection की तो फिल्म का इंडिया कलेक्शन पाँच करोड़ छियालीस लाख रुपए है। फिल्म ने अब तक एक हजार छह सौ दस करोड़ रुपए का ओवरसीज में कलेक्शन किया है। Worldwide collection के मामले में फिल्म ने 10 दिन में दो हजार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है। दोस्तों, साउथ इंडिया की एक और तेलुगु फिल्म डबल आई स्मार्ट इसी हफ्ते 15 अगस्त 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी। राम पोथिनेनी और काव्या थापर फिल्म के लीड रोल में है। इस फिल्म को थिएटर में रिलीज हुए 19 दिन हो चुके हैं। इस फिल्म ने 19वें दिन 2 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। इस फिल्म का बजट लगभग 90 करोड़ रुपए है। वहीं इस फिल्म ने डे वन पर सात करोड़ पैंतीस लाख रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था और दूसरे दिन फिल्म ने एक करोड़ पचास लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है और तीसरे दिन फिल्म ने एक करोड़ तीस लाख रुपए का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन किया है। अगर बात करें इस फिल्म की अब तक के box office collection की तो फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन पंद्रह करोड़ चौदह लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन सत्रह करोड़ इकतीस लाख रुपए हो गया है। फिल्म ने अब तक दो करोड़ साठ लाख रुपए का ओवरसीज में कलेक्शन किया है। Worldwide collection के मामले में फिल्म ने 19 दिन में 19 करोड़ इक्यानवे लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। तो दोस्तों, ये था आज का box office collection report. अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।